A very good morning to all of you. हम लोग जो यहाँ जमा हुए थे उसका पर्पस था कि ये Tuberculosis जो टीबी है बहरहाल उसको एलिमिनेट कैसे किया जाए, और उसी के लिए ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया गया था। डिपार्टमेंट के लोग आए, उन्होंने एक्सप्लेन किया, उन्होंने उन लोगों से इंट्रोडक्शन करवाया जिनसे हम बाद में मिल सकते हैं। और मकसद ये था कि 2025 तक जो है टीबी जो है इंडिया से एलिमिनेट हो जाए, ख़त्म हो जाए। और जैसे कि, आ, जो हमसे पहले, से पहले दो लोग आए, उन्होंने ये बात बताया कि टीबी जो है कोई ऐसा डिसीज़ नहीं है जिसको एलिमिनेट नहीं किया जा सकता है। इससे पहले और भी बहुत सारी ऐसी बीमारियां थी जो इंडिया के अंदर बहुत कॉमन, और आज हम देखते हैं वो नहीं पाया जाता, बल्कि उसके लिए तो बोला जाता है कि आप पोलियो का कोई मरीज़ लाइए, बताइए। और एक स्टडी के मुताबिक देखा गया तो इंडिया में एक भी मरीज़ पोलियो का नहीं है आज, जबकि एक, एक समय में, एक ज़माने में पोलियो इतना कॉमन था कि हाथ पैर का छोटा हो जाना, डिसेबिलिटी होती थी, कॉमन था, लेकिन आज देखिए वो नहीं है। तो अगर किसी चीज़ के लिए, अ, वर्क किया जाए, कैंपेन के फॉर्म में किया जाए, रेगुलर बेसिस पे किया जाए, ट्रीटमेंट्स अगर सही से किया जाए और एक सिस्टम हो, तो ऐसी बीमारियां जिनको हम समझते हैं कि वो इलाज नहीं हो सकता, उसका इलाज भी बहरहाल किया जा सकता है। तो टीबी भी उसी में से एक। दूसरा, मैं एक मैसेज ये देना चाहूँगा उन लोगों को जो जिनको बीमारियाँ होती है, किसी भी किस्म की बीमारी होती है। एक सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम हमारे पास जो हमारे कम्युनिटी में है और इंडिया के अंदर ये चीज़ बहुत कॉमन है, याद रखिए, आ, वो ये है कि किसी भी बीमारी को हम बहुत बुरा समझते हैं। मतलब, आ, एक आदमी जो बीमार है ऑलरेडी वो परेशान है और सारा समाज किसी बीमारी को बुरा समझता है। अब उससे उसको डबल प्रॉब्लम है, मतलब एक तो उसको फिजिकल प्रॉब्लम है बीमारी से और उसको मेंटल हैरेसमेंट है लोगों से। क्योंकि एक, एक चीज़ बता रही है कि बीमारी बोले तो बुरे लोगों को आती, बीमारी मतलब ख़राब लोगों को आती, बीमारी मतलब तेरे कर्म ही बुरे हैं। अब जब यहाँ तक रिलीजियस स्पिरिचुअल पॉइंट तक बात चले जाएंगी कि तो कर्म अच्छे नहीं है, तो उसका रिकवर होने का और अच्छे होने के चांसेस ऐसी हमने ख़त्म कर दी, मतलब उसका गला जो बाकी था वो भी दबा दिया हमने। तो ये इतना ख़तरनाक है, मतलब किसी को इम्तिहान नहीं। अब इसका एक उदाहरण अगर एग्जाम्पल मैं दूँ तो कोरोना के अंदर जो हुआ, कोरोना में सोशल डिस्टेंसिंग की बात हुई थी, लेकिन हमने सोशल बैन ही कर दिया एक दूसरे के ऊपर। मतलब डिस्टेंसिंग मतलब आप भी काम करो, मैं भी करता हूँ, छः फुट दूर रहो मुझसे, काम तो चलता रहेगा, दो मीटर दूर रहो मुझसे, काम तो चलता रहेगा। मामला ये होगा कि दो किलोमीटर दूर से ही प्रॉब्लम्स हो रही थी एक दूसरे को। इवन फोन कॉल्स में भी हम डर रहे थे कोरोना लग ना जाए हमको। भाई अगर कोई कोरोना से संक्रमित है तो उसको कॉल करने को मैं डर रहा था कि अरे कॉल में से तो नहीं आता, नहीं कॉल से नहीं आता हो। मतलब सोशल डिस्टेंसिंग को सोशल बैन कर दिया, एक दूसरे को हमने इतना दूर कर दिया कि जिसको ये बीमारी शुरू में हुई तो मैं समझता हूँ बीमारी से उसके मृत्यु नहीं हुई, हार्ट अटैक से, टेंशन से, समाज क्या बोलेगा, लोग क्या बोलेंगे, सोसाइटी क्या समझेंगी, मेरे कर्मों के बारे में क्या सोचा जाएगा, मेरे सोशल स्टेटस के बारे में क्या सोचा जाएगा, क्या मैं इतने बुरे लोगों में से हूँ कि मैं बीमार हो गया, मतलब एन नंबर ऑफ चीज़ें हो रही। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है। तो हम लोगों को जो पेशेंट्स हमारे पास आएंगे ना, मैं समझता हूँ उनको ऐसी काउंसलिंग की भी ज़रूरत है कि हम लोग वहाँ उनको ये बताएं कि बीमारी ये एक नेचुरल चीज़ है, होती है, उसके कॉजेज़ कहीं हो सकते हैं लेकिन वो क्यूरेबल है, हम उसको ट्रीट कर सकते हैं और ट्रीटमेंट के लिए हम ये, ये कोशिश करेंगे। तो ये भी एक मैं समझता हूँ बहुत हद तक पेशेंट को रिलैक्स कर देता है। हमारे ओपीडीज़ के अंदर भी मैं डॉक्टर्स को ये चीज़ बताता हूँ कि पेशेंट को पहले रिलैक्स करना सबसे इंपॉर्टेंट। अगर वो ऑलरेडी बीमार आया, उसको मैं और टेंशन दे दिया तो मतलब उसको आपने डबल बीमार कर दिया, तो हमारे पास आके उसका फ़ायदा नहीं हुआ। जनरली मैं ये बात कहता हूँ, हो सकता है मैं गलत भी रहूँ हंड्रेड परसेंट इसमें। वो ये होता है कि कभी कभार कुछ लोग लोगों की जेबें खाली करने के लिए बीमारी को बहुत बड़ा करके बताते हैं। कुछ लोग, मैं नहीं कहना सब डॉक्टर्स सब हॉस्पिटल्स, वो डराते हैं, अरे इतनी बड़ी बीमारी अब तो नहीं बचने वाले। इसका मतलब ये कि बड़ी गड्डी निकालोगे तो बच सकते हो, वो ये रहता है साइकोलॉजिकल। उसको पहले असर ऐसा डालना है कि अब तो बहुत बड़ी बीमारी, मतलब पैसे ज़्यादा लगेंगे। हम लोगों का काम ये होना चाहिए कि हम लोग उसको सबसे पहले रिलैक्स करें, चाहे बीमारी कितनी बड़ी तो कुछ नहीं होता, इसको हम डील कर सकते हैं, इसको हम टैकल कर सकते हैं, हम इस सिचुएशन से कभी भी निकल सकते हैं, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। चाहे वो नहीं भी निकल सकता, चाहे हम डैम श्योर है हमारे मेडिकल स्टडीज़ के मुताबिक कि बच नहीं सकता, फिर भी जितने समय तक वो है उतना तो रिलैक्स दिए हो, तो ये रिलैक्सेशन होना चाहिए। तो वो भी हम देखते हैं कहीं ना कहीं मिस हो जाता है। तो हम लोग भी चाहेंगे कि पेशेंट्स वगैरह हो तो एमसी से भी हम जो है गुजारिश करेंगे, जब भी ऐसे पेशेंट जमा होते हैं तो काउंसलर्स को बुलाया जाए, वो उनकी काउंसलिंग करें। काउंसलिंग में भी स्पिरिचुअल भी हो सकती है, स्पिरिचुअल काउंसलिंग भी होती है। आजकल लोगों को धर्म के मुताबिक बताया जाता है कि बी रिलैक्स, शांति से रहो, आराम से लो चीज़ों को, चलते रहता है, दुनिया में ऐसा होता है। या फिर एक जनरल काउंसलर को बुलाया जाए ताकि जहाँ पेशेंट को हम ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं वहाँ थोड़ा सा ये करें। और समाज के अंदर ये चीज़ भी हम स्प्रेड करें कि बीमारी होती है, बीमारी छूने से भी कुछ बीमारियाँ फैलती है, लेकिन हम उससे इतना ना डरें और पेशेंट को कंप्लीट बायकॉट करके अलग ना करते। बहरहाल तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो कोशिश लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आगे बढ़ रही है और मुख्तलिफ कॉरपोरेशंस और डिपार्टमेंट्स इसके लिए काम कर रहे हैं कि हम लोग जो है जो इस कॉज के लिए निकले हैं, जो इस बीमारी के एलिमिनेशन के लिए निकले हैं, वो हम इसमें सक्सेसफुल हो, हम इसको कर पाए। और अगर हम कोशिश करेंगे तो ये ज़रूर जो है बहरहाल कर सकते हैं। तो बहरहाल ये चंद बातें थी। मैं तमाम लोगों का जो डिपार्टमेंट से आए उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, thanks वो करता हूँ कि वो यहाँ आए। मैं उन तमाम लोगों को जो हमारा स्टाफ बहरहाल यहाँ आके जमा हुआ उनको भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपने जिसको कहते हैं महबूब पेशेंट्स, पेशेंट्स के लिए हम लोग तड़पते हैं कि लोग आए और कुछ फ़ायदा उठाए, उनको छोड़ के हमारे डॉक्टर यहाँ आए। तो कुछ लोग बोल रहे थे कि हम पहले से लोगों को बोलते थे आज नहीं आएंगे, मैंने कहा मत बोलो, बस एक छुट्टी ड्रॉप डाल दो कि आज नहीं डॉक्टर साहब, शाम में इंशाअल्लाह रहेंगे। क्योंकि हम लोगों का भी एक, एक अंदर से कोशिश रहती है कि लोगों का इलाज करें। हम इसकी दुआ नहीं करते कि लोग बीमार हों, लेकिन हम इसकी कोशिश करते हैं कि जब बीमार हैं उनका हम इलाज करें और जितने लोग हमारे पास आ सकते हैं उनको हम जो हमारी तरफ से हम दे सकते हैं वो देने की बहरहाल कोशिश करते हैं और जितना बेस्ट पॉसिबल वे में, जितना अच्छे अंदाज से हो सकता है बहरहाल देने की कोशिश करते हैं। तो वो लोग भी यहाँ आए और उन्होंने इसको सुना और फ्यूचर में हम या जो है आने वाले समय में हम ये उम्मीद करते हैं कि सब लोग इसकी तरफ वर्क करेंगे और ऐसे पेशेंट्स को बहरहाल डायरेक्शन देंगे। बस एक जो रिक्वेस्ट रहेंगी मेरी एएफसी से और जो लोग वर्किंग कर रहे हैं कि थोड़ा सा पेशेंट पैनिक हो जाता है। जो लॉकडाउन में ऐसा हुआ था कि वो हमको ये बता रहे थे कि जिस पेशेंट को बुखार है तो आप एक नंबर था, कॉल कीजिए, एम्बुलेंस आएंगे। मैंने कहा कि मैं जिस एरिया में बैठा हूँ अगर मैं एक भी कॉल करूँगा तो कल हॉस्पिटल जल जाएगा, मैं काम नहीं कर पाऊँगा बाजीपुरे में। फिर नेक्स्ट क्या कर रहे हैं हम प्रैक्टिकली, आप समझ रहे हैं पेशेंट का जो साइकोलॉजी है, कॉल करना मतलब वो, वो उस टाइम तो ऐसा था कि बस समझो उसको मौत मुँह में डाल रहा है ऐसा समझता। तो एक वो अभी भाई डर गया नहीं है अभी, ये अभी बाकी है। तो थोड़ा सा उसमें क्या हम कर सकते हैं कि पेशेंट थोड़ा सा रिलैक्स्ड वे में आप तक पहुँचे बस, या फिर जो उसको आदमी जिनके पास वो अप्रोच करे वो इतना वेलकम करे उसको कि उसको ऐसा लगे कि सही जगह लैंड हुआ हूँ मैं आकर, मतलब एज अ प्रोडक्ट नहीं but as a human being मैं लैंड हुआ, उसका ऐसा कुछ ना कुछ रिस्क मैं नहीं कर रहा, ऐसा किया नहीं जा रहा, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि हम लोग कुछ और ऐसा डेवलप करें कि थोड़ा सा वो एक नर्व हो जाए। तो जनरली बीमारियाँ जो हो रही है ना, तो ऐसे एरियाज में जो स्लम है जहाँ हेल्थ केयर नहीं है, अच्छा सिस्टम वहाँ हो रही है, और वो आदमी को नॉलेज भी नहीं होता है, तो वो बहुत डरता है ऐसी चीज़ों से। तो वो थोड़ा सा उसको हम लोग, हमारा स्टाफ कैसे कर पाएगा और कॉरपोरेशन से हम कैसे इसको करके एक ऐसी मोहब्बत के अंदाज में होगी, उसको भी लगे कि नहीं मेरा ट्रीटमेंट किया जा रहा है और हमको भी खुशी हो कि उसकी बीमारी हम दूर की जा रही है। और आप लोगों का भी जो टारगेट है कि लोग आए और इलाज करें, ये हमारा टारगेट, तो वो भी अचीव हो। तो उसके लिए कुछ ना कुछ चेक पैरामीटर हो कि बस जो लोग आए वो कैसे हम उनको कैच करें और डरे ना, बस सिस्टम से डर कर भागे नहीं, वरना हम बस वैक्सीनेशन बोले तो भागो किसी भी किस्म का, उसमें चाल रहती है, साजिश रहती है, हर हर कम्युनिटी में बात कॉमन है, जो पढ़े लिखे नहीं है कि इसमें चाल है, इसकी लेने से बच्चे नहीं होते, ये वैक्सीन लेने से पता नहीं होगा, ये वैक्सीन लेने से नस्ल जनरेशन आगे नहीं बढ़ेंगी, ये तो आप सबको मालूम है। इससे पहले मीजल्स से रूबेला का हुआ तब मैंने देखा ये सारे इशू, उसके बाद कोरोना में तो भाई हमने सब उसको फील किया, तो ये होता है। तो उसके लिए कुछ वो फैक्टर कैसे हम वर्क करेंगे वो ज़रूर देखें, ताकि वो खुशी खुशी हमारे पास आए, ना कि बड़ा डर के साथ आए। इसी पर अपनी बात को मैं ख़त्म करूँगा बहरहाल, और तमाम लोगों का बहरहाल शुक्रिया अदा करता हूँ जो बहरहाल यहाँ आए।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में तआवुन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बनें। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।